हेलो दोस्तों, namkeen kitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे मिठाई। तो मिठाई मैं दो प्रकार की यहाँ बना रही हूँ। एक मैं कच्चे नारियल से बनाऊँगी और एक मैं जो कोहड़ा होते हैं, जो सफ़ेद वाले कोहड़ा होते हैं, जिसके पेठे बनते हैं, मैं उससे मिठाई आपको बना के दिखलाऊँगी। तो चलिए देखते हैं, ये पेठा जो है हमने कट कर लिया है, आप देख सकते हैं यहाँ। तो इस पेठे को मैं बिल्कुल भी अंदर वाला जो ये भाग है, मैं इसको निकालूँगी और इसको छीलूँगी, छील के मैं इसको घिस दूँगी। घिसने के बाद ये मैं मिठाई को बनाऊँगी। बिल्कुल भी ये पेठा नहीं है, मैं बर्फ़ी नहीं, मैं बिल्कुल भी आप आगे देख सकते हैं कि मैं किस तरीक़ा से ये मिठाई को बनाऊँगी। तो दोस्तों, यहाँ हमने ये रिक्शे, रिक्शा भी इसको बोलते हैं, कहीं देहात में इसको रिक्शा भी बोलते हैं। तो उसको हमने छील के, जैसे आप कद्दूकस करना है, कद्दूकस आप कर सकते हैं। लौकी को हम कद्दूकस करते हैं, उसी प्रकार से उसको कद्दूकस कर ले रहे हैं। अब हम यहाँ नारियल की भी हमको मिठाई बनानी है, तो मैंने कच्चा नारियल ले लिया है, उसको हम निकाल ले रहे हैं और निकालने के बाद उसकी हम मिठाई बनाएँगे। तो हम दिखलाते हैं कि उस, उसकी भी मिठाई बहुत ही अच्छी होती है। कई प्रकार से आप मिठाइयाँ बना सकते हैं। हमने लड्डू भी बनाए हैं, हमने बर्फ़ी भी बनाए हैं, मैंने वीडियो डाल रखी है। लेकिन हम यहाँ इसकी बिल्कुल भी हमें कुछ भी नहीं करना है, इसकी मिठाई हम बनाएँगे। तो आप देख सकते हैं कि मैं इसको ना घिसूँगी, ना मैं कुछ करूँगी, ना भूनूँगी, मैं बस मैं चीनी से इसका बनाऊँगी मिठाई। तो ये देखिए, इस तरीक़ा से हम इसको निकाल ले रहे हैं। आपको जिस प्रकार सुविधा हो उस प्रकार आप इसको निकाल सकते हैं और उसके बाद बना सकते हैं। तो दोस्तों, आप सूखे नारियल का भी बना सकते हैं, सूखे नारियल का भी अच्छा होता है, लेकिन मैं यहाँ कच्चे नारियल का बनाऊँगी क्योंकि बहुत अधिक सारे कच्चे नारियल हो जाते हैं। तो हम इस तरीक़ा से मिठाई बना सकते हैं। हमें कभी पूजा करना हो तो हमें झटपट से मिठाई कुछ नहीं सूझ रही है कि नहीं है मेरे पास, तो हम इस तरीके से नारियल की मिठाई बना के भगवान को भोग लगा सकते हैं। और यहाँ हमने ये देखिए कद्दूकस हमने कर लिया है, जो सफ़ेद वाले वो कोहड़ा है और रिक्शा भी उनको बोलते हैं, तो उसको हमने कद्दूकस कर लिया है और कद्दूकस करके मैं इसको भी मीठा बनाऊँगी। तो बिल्कुल भी मैं जिस तरीक़ा से इस नारियल का मीठा बनाऊँगी ना, उस प्रकार से उसका भी मैं मीठा बनाऊँगी। कई प्रकार से उसकी बर्फ़ी बनती है, हलवा बनते हैं, लेकिन हमने यहाँ दूसरे तरीक़ा से मीठा बस फटाफट से बनाने के लिए मैं यहाँ तैयार हूँ। तो ये दोनों का मैं बनाऊँगी। तो देखिए जितना हमारा नारियल है उतना हम चीनी को ले लिए, आप देख सकते हैं वीडियो में, और आधे पानी, यानी हमें चीनी जितना लेना है उसके आधे हमें पानी लेना है और इस चीनी को हमको गला देना है। यानी बिल्कुल भी जैसे हम सुहाड़ी वगैरह बनाते हैं तो उस प्रकार से हमको इसको बना लेना है। जैसे खाजे का हम करते हैं या मीठा कोई बनाते हैं तो उसका जब हम घोल बनाते हैं तो उसी प्रकार से इसका घोल हमें बनाना है। तो हमने एक कटोरी नाप से ले ली है चीनी और आधा कटोरी हम उसमें पानी लिए, ले लेंगे। यानी सौ ग्राम आप चीनी ले रहे हैं तो आपको पचास ग्राम पानी लेना है, बिल्कुल भी उसके आधा लेना है। तो जब हमारा चीनी गल जाए, ऊपर से हमारा जो है ये आप देख रहे हैं बबल्स जो हैं ऊपर आ रहे हैं। जब हमारा बबल्स जो है गाढ़े हो जाएँगे तब हम इसमें ऐड करेंगे अपने नारियल को। हमें कुछ भी नहीं करना है दोस्तों, बस नारियल को हमें निकाल लेना है, पतले पतले पीसेज में कट कर लेना है, आप देख सकते हैं वीडियो में। और उसमें डाल के आप इसको इस तरीक़ा से चला दीजिए, चला दीजिए, चलाते चलाते ये जब पूरे पानी इसके ख़त्म हो जाएँगे तो ये खुद ही सूखा हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि ये पानी हमारे जल जाएँगे तो बिल्कुल भी हमारा चीनी बच जाएगा। देखिए कैसा ये सौंधापन लाल टाइप का हो गया है। और ये देखिए आप चलाते रहिए, चलाते रहिए, भुरभुरापन पे हो जाएगा, मिठाई आपकी तैयार हो गई। बिल्कुल भी समय नहीं लिया, क्षण मात्र में ये हो जाता है। ये देखिए तो हम इसको चला रहे हैं, बिल्कुल भी जैसे खाजे का होता है उस प्रकार से ये भी मीठा हो गया। फटाफट से ये मिठाई बन गई और हम भगवान जी को चढ़ा सकते हैं। तो इस तरीक़ा से हमें कभी अगर मिठाई हमारे पास नहीं हो, हमें जल्दी में तो हमें नहीं मिले, तो हम अगर हमें भोग लगाना हो, कोई पूजा हो, तो हम उसमें फटाफट से ये भी मिठाई बना के इस तरीके से भी मिठाई बना के चढ़ा सकते हैं। तो देखिए हमारा बन गया, आप देख सकते हैं कितने भी भुरभुरे टाइप के हो गए हैं। इसको खाइए तो बहुत ही अच्छे लगते हैं दोस्तों। मेरा तो कुछ लाल हो गया है, लेकिन आप लाल ना बनाइए, थोड़ा सा कम ही पानी डालिए और हल्का सा पानी कम डालेंगे तो ये लाल नहीं होंगे। तो मेरा कुछ लाल हो गया है, लेकिन फिर भी देखिए अच्छा है, आप देख सकते हैं। ये देखिए किस तरीक़ा से इसके ऊपर जो है पैकिंग हो गए हैं ये चीनी, और इस तरीक़ा से खाने में ये नारियल जो है बहुत ही टेस्टी मीठा की तरह लगेंगे। बाज़ार में भी मिलते हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं कि ठेले वेले पर मिलते हैं ये नारियल वाले। तो मैंने घर पे ही उसको बनाया है, आप भी बनाइए। तो अब चलिए बनाते हैं वो रिक्शा जो कोहड़ा सफ़ेद है उसकी मिठाई। तो हम उसके लिए एक कटोरी हमने चीनी को डाल दिया है। इसमें भी हम इसमें हम बराबर मात्रा में इसको नहीं डालेंगे। ये देखिए थोड़ा सा ये कम है क्योंकि ये दबेगा तो मैं फुल प्लेट टाइप कर ली हूँ कटोरी में, तो इसलिए इसके आधा ही है। यानी जितना आप कोहड़े को लीजिए उसके ठीक दो गुना चीनी को लीजिए, तब आपके ये अच्छे बनेंगे। तो बिल्कुल भी आप डाल के इसमें चलाइए, पानी आपको बिल्कुल नहीं डालना है क्योंकि हमारा कोहड़ा ही है, इतना पानी छोड़ेगा कि हमारा इसी में चीनी जो है घुल जाएगा। आप देख लीजिए मैं चला रही हूँ आपके सामने ही बिल्कुल चीनी घुल जाएँगे। तो ये कोहड़े को हमें बिल्कुल आधा लेना है चीनी के।
ये देखिए, पानी छोड़ रहा है, अब इसको हम खूब चलाएँगे चलाएँगे और इसमें आपका फिर बबल्स जो है गाढ़ा जब हो जाएँगे तो ये भी हमारे मीठिया, मीठा उसी की तरह बन जाएँगे जिस तरीके से हमने नारियल का बनाया है। तो देखिए ये पानी सूख जाएँगे, मेरी मिठाई तैयार हो गई। तो हो गया, फटाफट से बन गया दोनों मीठा। बिल्कुल भी हमको टेंशन लेने की नहीं, कोई भी ज़रूरत नहीं है। आप जब भी आपके पास कोहड़ा हो तो इस तरीके की भी मिठाई बना सकते हैं, क्योंकि बहुत लोग नहीं बना पाते हैं पेठा तो इस तरीके से भी आप बना के खा लीजिए। तो ये देखिए बन रहा है और खूब चलाते रहिए चलाते रहिए, इसके पानी जो है सूख जाएँगे और जब गैस बंद हो जाए तो उसके बाद भी दोस्तों चलाइए, गैस चालू करके ना चलाइए, जब अंतिम में हो जाए तो इसको गैस को चला दीजिए। चलाने के बाद आप इसमें ग्रीस करके इसको निकाल लीजिए। ये देखिए, जिससे ये चिपके ना किसी बर्तन में, और जब ये बन जाएँगे तो खुद ही कढ़ाई को छोड़ देंगे। देखिए कढ़ाई को हमारे छोड़ दिए हैं। शुरू में आप जब चलाएँगे तो थोड़ा चिपने टाइप का होगा, लेकिन इस तरीका के देखिए किस तरीका से मीठा बन गया है। आप इसको चाहें तो लड्डू के आकार भी दे सकते हैं, लेकिन बहुत गर्म था दोस्तों, इसलिए गरम गरम नहीं बन पाता है, तो इसलिए हमने यहाँ इस तरीके से निकाल दिया। अगर आपका हो सके तो आप लड्डू टाइप का भी बना सकते हैं। तो देखिए हो गई ना दो प्रकार की मिठाई तैयार। तो देखिए दोस्तों, आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा, कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार एवं धन्यवाद। खाइए और पूरे परिवार के साथ एंजॉय करिए। माता रानी आप सब पे कृपा बरसा रहे हैं। तो इस समय देखिए दीपावली का काम चल रहा है दोस्तों, काम में हम सब बिजी हैं। मैं जल्दी जल्दी ही कुछ मिठाइयाँ बना दे रही हूँ जिससे आप लोगों के पास पहुँच जाए ये रेसिपी। तो आप अगर कमेंट करिए कि कैसा ही रेसिपी बना है, बिल्कुल भी अच्छा है दोस्तों। अगर खाइएगा तो बिल्कुल भी सौंधापन है इसमें और बहुत ही अच्छी हैं और बहुत ही लाजवाब हैं। तो जब भी हमें पूजा के लिए अभी कभी भी देरी हो रही है तो हम इस तरीके से मिठाई आप ज़रूर बनाइए और बना के भगवान जी को भोग लगा दीजिए। आपकी मिठाई तैयार हो गई, हो जाएँगे बाज़ार से तो बिल्कुल भी अच्छा है। ये देखिए कट कर रहा है, हमारा ठंडा हो रहा है तो इस तरीक़ा से कट हो रहा है। तो चलिए दोस्तों, धन्यवाद।